तो दोस्तों आपके पास two wheeler का licence है लेकिन फोर व्हील का licence उसमें आप ऐड करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको सारी प्रोसेस बताऊंगा कि आप अपने two wheeler के licence में four wheeler का licence add कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों ये करने के लिए सबसे पहले तो आपको मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को क्लिक करना होगा और इस video को लाइक करना होगा। तो दोस्तों चलिए video को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले गूगल में आना है, यहाँ पर टाइप करना है Sarthi parivahan और एंटर करना है। Parivahan dot G O V dot in की website जो पहली शो हो रही है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। पोर्टल ओपन हो चुका है। यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज में driving licence related service के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। अभी हमें two wheeler में four wheeler add करना है तो यहाँ पर सबसे पहले जाना है अप्लाई फॉर लर्निंग licence, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो कंटिन्यू पे क्लिक करना है। दोस्तों पहला ऑप्शन जो है वो है अगर आपके पास driving licence है ही नहीं तो पहला ऑप्शन सिलेक्ट कर, कर लेना है। ले-, लेकिन अगर ऐड करना है car या फिर फो-, दूसरा कोई vehicle तो आपको दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करना है। दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करते ही यहाँ पर आपको अपना driving licence नंबर पूछेगा तो driving licence नंबर डाल दो और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के सबमिट पे क्लिक कर दो। यहाँ पर आपका नेम आएगा और डिटेल्स आएगी। तो अगर ये आप ही का है तो यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स है वो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको आरटीओ चेंज करना है तो यहाँ पर आप अपना आरटीओ चेंज कर सकते हो, वही रखना है तो यहाँ पर कोई डिटेल्स आपको चेंज नहीं करनी है। मुझे चेंज करना है तो मैं यहाँ पर अपना दूसरा आरटीओ को सिलेक्ट कर लेता हूँ जो आपके लोकेशन का हो। नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर और कोई डिटेल्स आपको चेंज नहीं करनी है, सीधा यहाँ पर vehicle सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर देखो car है वो सिलेक्ट कर लेते हैं। car मतलब LMV light motor vehicle. तो यहाँ पर एरो पे क्लिक करना है तो ये यहाँ पर देखो सिलेक्टेड कवर में आ चुका है। अभी हमें self declaration form fill up करना है तो उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो यहाँ पर मैं जैसे सिलेक्ट करता हूँ वैसे आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पहला जो ऑप्शन है वहाँ पर नो कर दो, दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर यस कर दो, बाकी सारे जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको नो कर देना है। इसका मैंने एक पूरा डिटेल के साथ video बनाया है, आप डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हो दोस्तों इसको समझने के लिए। यहाँ पर आया है बर्लिप के पे क्लिक कर दो और सबमिट पे क्लिक करना है, यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म हो चुका है हमारा कंप्लीट। बैक पे क्लिक करना है। जैसे बैक पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर फिर पोर्टल पर आ जाओगे वापस। अभी यहाँ पर आप अपने ऑर्गन डोनेट करना चाहते हो तो यस करो, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दो और यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओके दोस्तों, यहाँ पर फिर से आपको ओके पे क्लिक करना है।
और यहाँ पर पूछ रहा है कि are you sure to submit details, okay पे क्लिक कर दो। ओके, कंग्रेचुलेशंस आ चुका है। देखो हमारा एप्लीकेशन है वो जनरेट हो चुका है, यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर भी आ चुका है दोस्तों। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट में लिखा है कि आपको सिर्फ driving licence ही अपलोड करना है, ठीक है। तो प्रूफ में driving licence आपको अपने पास रखना है। उसके बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Application number and date of birth आ जाएगा, आपको अपना कैप्चा फिलअप कर देना है और सबमिट पे क्लिक करना है। आपका एप्लीकेशन स्टेटस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करते ही आपको अपलोड डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर सिलेक्टेड आ जाएगा। आगे की प्रोसेस के लिए यहाँ पर आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। डॉक्यूमेंट अपलोड के ऑप्शन पर हम आ चुके हैं। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स में आपको सिलेक्ट करना है driving licence और प्रूफ में भी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है driving licence और कोई डिटेल फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपको यहाँ पर देखना है कि देखो आपका जो फाइल है वो 500 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और फॉर्मेट J P G, J P G E होना चाहिए या फिर पी डी एफ होना चाहिए। तो ब्राउज पे क्लिक करना है, जहाँ पर आपकी फ़ाइल है सिलेक्ट कर लो और अपलोड पे क्लिक कर दो। और यहाँ पर दोबारा कंफर्म करने के लिए कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दो। जैसे ही कंफर्म करोगे तो देखो अपलोड हो चुका है। अभी हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ पर आपको कैप्चा फिलअप कर देना है और सबमिट पे क्लिक करना है दोस्तों। फिर से आपको एप्लीकेशन नंबर स्टेटस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर करना है अपलोड, तो प्रोसीड पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पर देखो अपलोड फोटो लिखा हुआ है, तो इसका भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाया कि कैसे फ़ोटो का साइज़ रिड्यूस किया जाए, तो हम मैंने वो आप जाके वहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं फ़ोटो अपलोड कर देता हूँ सबसे पहले, ओके। और अपलोड सिग्नेचर में यहाँ पर मैं सिग्नेचर अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद अपलोड एंड व्यू फाइल्स पे क्लिक करना है। तो देखो फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड हो चुका है। अभी हमें नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर save photo and signature image file पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है। तो देखो इंसर्ट हो चुका है सिग्नेचर एंड फोटो। अभी नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ पर आपको कैप्चा फिलअप कर देना है एंड सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फिर से नीचे स्क्रॉल करना है और लास्ट वाला ऑप्शन है फ़ी पेमेंट। तो अभी हमें फ़ी का पेमेंट करना होगा यहाँ पर, तो प्रोसीड पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स आ जाएगा और आपको पेमेंट करना है 1150। तो किस किस का है, तो issue of new L L, add C O V to D L और नीचे और भी डिटेल्स है। Driving licence टेस्ट का भी आ चुका, फॉर्म सेवन का भी आ चुका है। एल एल टेस्ट यहाँ पर नहीं होगा आपका, इसीलिए माइनस शो हो रहा है। तो यहाँ पर पेमेंट करने के लिए एस बी आई पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर कैप्चा फिलअप करके पे नाउ पे क्लिक करेंगे।
फिर से यहाँ पर I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक करेंगे। पेमेंट डिटेल्स ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप credit card, debit card, internet banking, UPI wallet से भी पेमेंट कर सकते हो, एसबीआई ब्रांच से भी पेमेंट कर सकते हो दोस्तों। प्रिंट निकाल के मैं यूपीआई से पेमेंट करने वाला हूँ, तो यूपीआई में भी दो ऑप्शन है, यूपीआई आईडी नंबर डाल के या फिर क्यूआर कोड से। तो क्यूआर कोड वाला ज़्यादा इजी रहेगा, तो मैं क्यूआर कोड वाला सिलेक्ट कर देता हूँ और नीचे अभी पे नाउ पे क्लिक करना है। तो आपके सामने क्यूआर कोड आ जाएगा, इनको आपको स्कैन कर लेना है। जैसे आप स्कैन करके पे कर दोगे दोस्तों तो आप सीधा पेमेंट रिसिप्ट वाले ऑप्शन पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। तो कि मेरा पेमेंट दोस्तों हो चुका है और मैं सीधा यहाँ पर आ चुका हूँ, पेमेंट सक्सेसफुल आ चुका है। अभी प्रिंट रिसिप्ट के लिए click here for print receipt पे क्लिक करना है। यहाँ पर देखो right side sorry left side पे रेडियो बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पर कैप्चा फिलअप कर देना है और प्रिंट रिसिप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों पेमेंट का रिसिप्ट है वो आ चुका है, जनरेट हो चुका है। यहाँ से आप प्रिंट निकाल सकते हो या फिर अपने मोबाइल में सेव कर सकते हो, इसको ले सकते हो अपने मोबाइल में एज अ पीडीएफ। ओके, उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना application number and date of birth select कर लेना है, कैप्चा फिलअप करके सबमिट पे क्लिक करना है। फिर से आपका डिटेल्स यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है, डिटेल्स सारी यहाँ पर आपकी शो होगी दोस्तों। आपका सारा प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। एप्लीकेशन फॉर्म आपको देखो यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, तो इसका इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म हमारा ओपन हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर सारी डिटेल्स जो आपकी शो होगी, आपका फोटोग्राफ, सिग्नेचर आपने क्या ऐड किया है और आपकी सारी जो डिटेल्स है वो यहाँ पर ऑलरेडी आ चुके हैं दोस्तों। आपको आपने फिलअप नहीं की है लेकिन आपके पुराने लाइसेंस से फैच हो चुके हैं यहाँ पर। तो ये वाला जो पीडीएफ है आपको साथ में लेकर जाना है। जब आप ड्राइविंग टेस्ट के लिए जाओ पेमेंट रिसिप्ट लेकर जाना है। आपको लर्निंग लाइसेंस का एग्ज़ाम नहीं देना है दोस्तों, क्योंकि लर्निंग लाइसेंस ऑलरेडी आपने जब two wheeler निकलवाया था तभी आपने दे दिया था दोस्तों। लर्निंग लाइसेंस आपका एक वीक या फिर दस दिन में आपके पोर्टल पर आ जाएगा, मतलब कि Sarthi parivahan में आ जाएगा। और डाउनलोड कैसे करना है लर्निंग लाइसेंस उसका भी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों। लर्निंग लाइसेंस आने के एक मंथ बाद आप अपने ड्राइविंग लाइसेंस का स्लॉट बुकिंग कर सकते हो दोस्तों। स्लॉट बुकिंग का जो भी डेट एंड टाइम आपने सिलेक्ट किया है उस डेट एंड टाइम पे आपको ड्राइविंग टेस्ट के लिए जाना है। उसके बाद आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो अप्रूव होने के बाद आपको पोस्ट थ्रू आपके घर पर भेजा भेज दिया जाएगा दोस्तों। दोस्तों ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड और भी वीडियोस मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकॉन को क्लिक कर लो, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर शेयर ज़रूर करना दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें। Thank you so much.